ऐसे समय जबकि ये मानकर चला जाता है कि चुनाव में अब जनता जिसे भी चाहती है उसे दिल खोलकर वोट देती है, Karnataka इस मापदंड से बाहर खड़ा दिख सकता है। चार पाँच महीने पहले गुजरात का नतीजा जरूर थोड़ा नजदीकी रहा, लेकिन परिणाम को लेकर संशय कभी नहीं रहा। लेकिन Karnataka मतदान के बीस दिन पहले तक चका रहा है। मुख्य प्रतिद्वंद्वी दल Congress और भाजपा का प्रदेश नेतृत्व अपने बूते पार्टी की नाव पार लगा पाएंगे ऐसा नहीं दिखता है। दारोमदार पूरी तरह केंद्रीय नेतृत्व के पाले में है। भाजपा अध्यक्ष अमित शाह पिछले एक महीने में Karnataka का छह दौरा कर चुके हैं। रैलियों के साथ साथ कार्यकर्ता सम्मेलन, संवाद आदि पर उनका ध्यान है। रैलियों में जनता का अद्भुत समर्थन उन्हें मिल रहा है। Congress अध्यक्ष राहुल गांधी भी लगातार दौरे पर हैं और रैलियां कर रहे हैं। मंदिर और मठ के दर्शन तो खैर Karnataka में हर राजनीतिक दल के लिए अहम है। भाजपा के स्टार प्रचारक नरेंद्र मोदी की रैलियां तय होनी बाकी हैं। बहरहाल कांग्रेसी खेमे में चुनावी सिहरन ज्यादा है। Congress नेता व मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने चामुंडेश्वरी से चुनाव लड़ना तय किया है, लेकिन पार्टी को दोबारा जीत दिलाने का दावा कर रहे सिद्धारमैया का विश्वास टिका हुआ है और वे यह बादामी सीट से भी पर्चा भर सकते हैं, इसलिए वहां अभी दूसरे उम्मीदवार को फॉर्म नहीं दिया गया है। अंदरूनी खींचतान और बगावत ही इतनी ज्यादा है कि सिद्धारमैया का परेशान होना लाजिमी है। Congress में ऐसे विधायकों की बड़ी संख्या थी जिनके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी थी और वहां Congress के दूसरे प्रत्याशी बहुत भरोसा लिए बैठे थे कि उनको टिकट मिलेगा, लेकिन भारी विरोध और विद्रोह की आशंका से Congress ने चौदह उम्मीदवारों को छोड़कर सभी पुराने साथियों पर भरोसा जताया है। अब Congress को भाजपा या अन्य पार्टियों से ज्यादा अपने नेताओं से परेशानी है। Congress के धुरंधर नेता किसी भी तरह नहीं चाहते कि सिद्धारमैया की गाड़ी इस बार वैतरणी पार हो। जातीय खांचों में बंटे हुए Karnataka में समाज की दुहाई भी इन्हीं कांग्रेसी नेताओं की ओर से दी जा रही है।